हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है flavours tube में। तो आज हम आए हैं एक और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ और आज हम कुछ मीठा बनाएंगे और बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम समय में ये रेसिपी बनकर रेडी हो जाती है। इसका जो प्रिपरेशन टाइम है वो बहुत कम है। तो आज जो रेसिपी हम बनाएंगे उसका नाम है gud wali meethi dahi. तो ये जो meethi dahi है उसे हम गुड़ के साथ बनाएंगे। तो बहुत ही Tasty, डिलीशियस और इंटरेस्टिंग रेसिपी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये जो meethi dahi गुड़ वाली बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा दही, फिर हमें चाहिए होगा गुड़, Jaggery और कुछ ड्राई फ्रूट्स जैसे कि काजू, बादाम और छोटी इलायची फ्लेवरिंग के लिए, और थोड़ा सा पानी। तो यही सब Ingredients हैं और इसी में ही हम, इसी से ही हमें ये जो gud wali meethi dahi है वो हम बनाएंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं केवल तीन Ingredients, तीन से चार Ingredients. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब हम इसे बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले हम एक सॉस पैन ले लेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी डालकर, ज़्यादा नहीं, उसे हाई फ्लेम में उसे थोड़ी देर गर्म होने देंगे। और फिर हम इसमें जो गुड़ है, Jaggery, उसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर या फिर ग्रेट करके इसमें डालेंगे। तो हमें इस जो गुड़ है, जो Jaggery है, उसकी एक थिक कंसिस्टेंसी वाली सिरप हमें बनाना है। जैसा हम शुगर सिरप बनाते हैं, बिल्कुल इसी तरह से हमें इसका एक गाढ़ा सा सिरप बनाना है। और इसका जो कलर है वो रेडिश ब्राउन हो जाना चाहिए। तो इसे हाई फ्लेम पे हम इसे पिघलाएंगे और इसे कंटिन्यूअसली स्टर करते रहेंगे। इसमें फ्लेवरिंग के लिए हम दो से तीन छोटी इलायची डालेंगे। तो इसे हमें कंटिन्यूअसली स्टर करते रहना है हाई फ्लेम पे, और इसकी एक थिक कंसिस्टेंसी वाली रेडिश ब्राउन कलर की हमें एक सिरप जैसा Jaggery सिरप हमें चाहिए। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा जो Jaggery का सिरप है वो कुक हो रहा है और उसमें बहुत ही अच्छा उबाल आ गया है। तो इसे हमें कंटिन्यूअसली स्टर करते रहना है। अगर हम किसी भी मोमेंट पे इससे इसे स्टर नहीं करेंगे तो ये नीचे से चिपक सकती है। तो इसे कंटिन्यूअसली स्टर करते रहना है और इसकी एक रेडिश ब्राउन थिक कंसिस्टेंसी वाली सिरप ना बन जाने तक इसे हमें कुक करना है। तो इसमें और थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो बीच-बीच में आप इसे गैस पर से थोड़ा सा ऊपर कर लें और इसे चेक कर लें कि इसका जो कंसिस्टेंसी है वो कैसा है, इसका कलर आया है या नहीं, और इसे कंटिन्यूअसली आप स्टर करते रहें।
तो दोस्तों फाइनली हमारा जो Jaggery सिरप है वो एकदम गाढ़ा रेडिश ब्राउन कलर का हमारा बनकर रेडी हो गया है। तो अब हम इसे गैस पर से निकाल लेंगे। तो हमारा जो Jaggery सिरप है वो एकदम बनकर रेडी हो गया है। तो दोस्तों अब हम एक दूसरे कंटेनर में जो दही है उसे ले लेंगे और फिर हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके जो Jaggery का सिरप हमने बनाया है उसे हम ऐड करते जाएंगे। तो आप नोटिस करेंगे कि जैसे ही हम इसमें Jaggery का सिरप डालेंगे इसमें एक बहुत ही अच्छा लाइट रेडिश ब्राउन कलर आएगा और ये बहुत ही अच्छा दिखेगा। तो Jaggery सिरप डालने के बाद फिर हम इसे कंटिन्यूअसली स्टर करेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा करके जो Jaggery सिरप है वो हम पूरा का पूरा इसमें डालेंगे और इसे तीन से चार मिनट तक कंटिन्यूअसली स्टर करेंगे ताकि जो दही का मिक्सचर है, दही और Jaggery का जो मिक्सचर है वो एकदम स्मूथ हो जाए। स्मूथ creamy टेक्सचर आ जाने तक हम इसे कंटिन्यूअसली स्टर करेंगे। तो अब हम इसमें जो ड्राई फ्रूट्स हैं, काजू और बादाम, वो हम इसमें चॉप करके डालेंगे। ड्राई फ्रूट्स का जो क्रंच है, वो फ्लेवर है, उसमें बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा लाइट रेडिश ब्राउन कलर इसमें आया है और कितना अच्छा ये दिख रहा है। तो dry fruits, chop dry fruits डालने के बाद फिर से हम इसे थोड़ा सा मिला लेंगे और अब हमारा ये जो मिक्सचर है वो एकदम रेडी है meethi dahi का। तो अब हम इसे रेफ्रिजरेट करने के लिए इसे हम रखेंगे। तो दोस्तों जो meethi dahi का मिक्सचर है उसे हमने छोटे-छोटे बॉल्स में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो अब हम इसके ऊपर चॉप ड्राई फ्रूट्स सजाने के लिए हम इसमें इसके ऊपर डालेंगे और अब हम इसे रेफ्रिजरेट करने के लिए फ्रीज़र में रख लेंगे लगभग मिनिमम छः से सात घंटे। तो अगर आप उससे ज़्यादा रख पाएँ तो और भी अच्छा होगा। ये बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो जाएगा, एकदम चिल्ड, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो मिनिमम आपको छः से सात घंटे इसको रेफ्रिजरेटर में रखना है। तो अब हम इसे रेफ्रिजरेटर में फ्रीज़ होने के लिए रख देंगे। तो दोस्तों लगभग मिनिमम सात से आठ घंटे या छः से सात घंटे इसे फ्रीज़र में रखने के बाद हमारा जो gud wali meethi dahi है वो एकदम बनकर रेडी हो गया है। तो इसे आपको एकदम चिल्ड ही आपको इसे सर्व करना है और इसका टेस्ट आपको बहुत ही अच्छा आएगा। तो हमारी जो gud wali meethi dahi है वो एकदम बनकर रेडी हो गई है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी और इसे आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल flavours tube को सब्सक्राइब करें और अपने फीडबैक्स, अपने सजेशंस नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। तो हम फिर मिलेंगे एक और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।